दोस्तों, आज 10 मई 2022 को पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड के क्वार्टर फोर के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है और इसके साथ साथ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने फाइनल डिविडेंड को भी रिकमेंड कर दिया है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने चौदह रुपये प्रति इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड रिकमेंड किया है। अगर हम लोग इस शेयर की फेस वैल्यू जो दस रुपये प्रति इक्विटी शेयर है, इससे इस डिविडेंड को कंपेयर करें तो ये 140 परसेंट होता है। लेकिन अगर इस शेयर के करंट मार्केट प्राइस जो तेईस सौ सत्तर रुपये के आसपास है, इससे इस डिविडेंड को कंपेयर करें तो ये डिविडेंड 0.6 परसेंट के आसपास है। इस डिविडेंड की अप्रूवल शेयर होल्डर से आने वाले एजीएम में ली जाएगी। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर मिलियन में बताए गए हैं except earning per share. Quarter four में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 3970 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 3372 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 2942 करोड़ था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 35 परसेंट का ग्रोथ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 17.8 परसेंट बढ़ा है। क्वार्टर फोर में टोटल इनकम 3986 करोड़ 80 लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये तीन हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ पैंसठ लाख के आसपास था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में दो हज़ार नौ सौ पैंसठ करोड़ सत्तासी लाख था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर टोटल इनकम में 34 परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 17.5 परसेंट बढ़ा है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 325 करोड़ 33 लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 248 करोड़ सैंतीस लाख था और प्रीवियस ईयर क्वार्टर फोर में ये 271 करोड़ था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 20 परसेंट का ग्रोथ हुआ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 31 परसेंट बढ़ा है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का डाइल्यूटेड अर्निंग पर शेयर इक्कीस रुपये सैंतालीस पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये इक्कीस रुपये तीन पैसे था और प्रीवियस ईयर क्वार्टर फोर में ये अट्ठारह रुपये अस्सी पैसे था। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन बारह परसेंट है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये ग्यारह परसेंट था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये चौदह परसेंट था। तो ऑपरेटिंग मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो गिरावट है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें थोड़ी बढ़त भी है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी के पैट का मार्जिन 8.2 परसेंट है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 7.4 परसेंट था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 9.2 परसेंट था। तो पैट के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर गिरावट है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें बढ़त भी है। तो आपने देख लिया इस कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, पैट और ईपीएस, इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़त है। और इस कंपनी के ऑपरेटिंग और पैट के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर थोड़ी गिरावट है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर बढ़त भी है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।